नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसे कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, SSC university of Delhi, ठीक है, दिल्ली की जो Saint Saint Stephen's college of university है उसमें जो है प्रोफेसर के लिए जो रिक्रूटमेंट है वो आया है, ठीक है। मतलब रिक्रूटमेंट जो vacancy है उसकी डिटेल जो है हम आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। इस रिक्रूटमेंट में कितनी पोस्टें हैं, ठीक है, क्या आपकी जो लास्ट डेट रहेगी, लास्ट डेट हमने थंबनेल में दे रखी है आपको दस बारह दो हज़ार उन्नीस, दस बारह दो हज़ार उन्नीस जो है आपकी लास्ट डेट है, ठीक है। नोटिफिकेशन जो है स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। और पूरी जो vacancy की जो डिटेल है उसकी हम जो बात करेंगे वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन करेंगे, ठीक है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको थोड़ी देर में हमारे जो यूट्यूब चैनल जो है, हमारे जो वीडियो है उसमें बताया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि उस नोटिफिकेशन में जो है हम किस किस पॉइंट्स पे चर्चा करेंगे, ठीक है। उस नोटिफिकेशन में क्या है, इस नोटिफिकेशन को हम देखेंगे, हम जब पढ़ेंगे तो क्यों कौन कौन सी जो मेन चीज़ें हैं जिनको हम चर्चा करेंगे, जिनको हम अपने इस वीडियो में जो है लेंगे, ठीक है। तो चलिए उसकी जो मेन जो चीज़ें हैं उसके बारे में देख लेते हैं एक बार कि नोटिफिकेशन में क्या मेन है। तो दोस्तों ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जो मेन पॉइंट्स, ठीक है। सबसे पहले जो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें जो है आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज, कौन सी कितनी vacancy आपकी टोटल नंबर ऑफ कितनी vacancy है जो आपको फिलअप करनी है, ठीक है। आप फॉर्म कहाँ से डाल सकते हैं, कैसे आवेदन करेंगे, आपकी जो फीस रहेगी उसका क्राइटेरिया क्या रहेगा, ठीक है। और आपकी जो सैलरी रहेगी उसका क्राइटेरिया क्या रहेगा, ठीक है। आपका क्वालिफिकेशंस क्या रहेगा, और लास्ट में आएगा आपके जनरल कंडीशंस, कौन कौन सी जनरल कंडीशंस है जिस जो आप फॉर्म भरते समय या फिर अप्लाई करते वक्त आपके पास होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में चलेंगे और वन बाय वन जो है पूरे नोटिफिकेशन में जो डिटेल्स होगी उसको हम देखेंगे। तो दोस्तों ये रहा आपका official notification Saint Stephen's college of university Delhi, ठीक है। दिल्ली का जो ये कॉलेज है, ठीक है, दिल्ली की vacancy है, ठीक है। इसकी जो डेट की बात करें हम तो नोटिफिकेशन जो है ग्यारह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को जो है निकाला गया है, ठीक है। और आपकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो दस बारह दो हज़ार उन्नीस है, ठीक है। मतलब दस तारीख दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक आप जो है इस vacancy के लिए, इन पोस्टों के लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि फॉलोइंग जो permanent post of the assistant professor, assistant professor के लिए आपकी परमानेंट जो है vacancy निकली है, ठीक है। आपका एकेडमिक जो पे लेवल जो होगा वो ten level ten of the seventh central pay, ठीक है। मतलब सातवें वेतनमान के हिसाब से जो केंद्रीय पे जो कमीशन है उसके द्वारा जो सेवन्थ पे कमीशन जो है उसके द्वारा जो आपको सैलरी दी जाती है वो आपको इसमें असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए दी जाएगी, ठीक है।
आप जो है एप्लीकेशन को भरने के लिए जो है आप जो vacancy के लिए जो वेबसाइट दी गई है W W dot S T S T S T Saint Stephens dot education, ठीक है, ये वेबसाइट जो है इस पर जाके आप जो है आप ऑनलाइन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। आपकी लास्ट डेट जो बताई गई है, जो नोट थंबनेल में भी बताई गई है कि दस बारह दो हज़ार उन्नीस जो आपकी लास्ट डेट है, ठीक है, ठीक है। और आपका जो है एडवर्टाइजमेंट जो है वो दो वीक पहले जो है डेट ऑफ लास्ट डेट के पहले जो है आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में दे दिया जाएगा, ठीक है। अब हम जो है कॉलेज की जो टोटल पोस्ट जो है उसके बारे में चर्चा करते हैं। केमिस्ट्री के लिए सबसे पहले जो आपका आता है केमिस्ट्री, ठीक है। केमिस्ट्री के लिए जो है जनरल, ठीक है, जनरल मतलब जो है जो सामान्य जो महिला या पुरुष है उनके लिए जो है फोर पोस्ट है, ठीक है। फिजिकल हैंडीकैप्ड पर्सन जो है, जो डिसेबिलिटी के साथ आते हैं उनके लिए कोई भी पोस्ट इसमें नहीं है, ठीक है। फिलोसॉफी के लिए जो है आपकी टोटल थ्री पोस्ट है और एक पोस्ट जो है वो फिजिकल हैंडीकैप्ड जो डिसेबिलिटी में जो पर्सन आते हैं उनके लिए दी गई है। बाकी मैथमेटिक्स में आपकी एक पोस्ट है, इकोनॉमिक्स में आपकी एक पोस्ट है, फिजिक्स में आपकी एक पोस्ट है, इंग्लिश में आपकी एक पोस्ट है और लास्ट जो है हिंदी में भी आपकी एक पोस्ट रहेगी, ठीक है। तो आपकी टोटल पोस्ट जो हो जाएगी वो बारह पोस्ट, ठीक है, बारह पोस्ट आपकी टोटल रहेगी, ठीक है, ठीक है। अब क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं तो आपका ये बोल रहा है कि good academic record with the least fifty five percentage marks, ठीक है। तो आपका जो है एकेडमिक रिकॉर्ड अच्छा होना चाहिए और आपके जो टोटल परसेंटेज होने चाहिए वो पचपन परसेंट से अधिक होने चाहिए, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि फाइव परसेंट रिलैक्सेशन जाएगा, रिलैक्सेशन दिया जाएगा। रिलैक्सेशन किसको? एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड जो पर्सन है, ठीक है, और जिन्होंने पी एच डी डिग्री पास की रख, कर रखी है, ठीक है, यूनिवर्सिटी सिस्टम द्वारा जो है पहले से पी एच डी डिग्री उनके पास है, ठीक है। और बोल रहा है कि और an equivalent degree of B in the U G C, ठीक है, आपके पास जो है बी ग्रेड की यू जी सी की सेवन पॉइंट्स स्केल के साथ जो है मास्टर लेवल को उससे रिलेवेंट सब्जेक्ट से इंडियन यूनिवर्सिटी और उसके इक्विवेलेंट जो यूनिवर्सिटी आती है उससे डिग्री या फिर डिग्री होना चाहिए, ठीक है। अब बोल रहा है candidate should have clear the national eligibility test, ठीक है, आपके पास जो है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट एन ई टी का जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, और जो यू जी सी द्वारा कंडक्ट किया जाता है, ठीक है। और बोल रहा है कि C I C S I R और उससे सिमिलर जो कोई भी टेस्ट हो वो जो यू जी सी द्वारा कंडक्ट किया जाता है उसमें आप पास होने चाहिए, ठीक है। Those candidate who have hold PhD degree, ऐसे कैंडिडेट जिनके पास पीएचडी डिग्री है, ठीक है, उनको भी जो है इस पोस्ट के लिए कंसर्न में लिया जाएगा, ठीक है। और जिन्होंने एनईटी नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो दे रखा हो। जनरल कंडीशंस की हम बात करें तो post reserved for physical handicapped candidates will be filled before other post. ठीक है, बोल रहा है कि जो पोस्ट फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट के लिए जो फिल की जाएगी उसको अगर बाद में जो है कोई भी अगर फिजिकल हैंडीकैप्ड पर्सन अप्लाई नहीं करता है तो अदर पोस्ट में जो उसको ले लिया जाएगा। Candidate already in service must apply through paper channels. ठीक है, बोल रहा है कि जो कैंडिडेट पहले से सर्विस में है वो भी इसमें पेपर में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। The college is a Christian minority institute and reserve the right of call a limited number of application और इंटरव्यू बेस्ड ऑन their qualification. ठीक है, बोल रहा है कि ये जो कॉलेज होता है ये क्रिश्चियन माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट के अंतर्गत आता है और इसके पास पूरा राइट है कि जो भी अप्लीकेंट जो है जिनके लिमिटेड नंबर या फिर जो जिनके भी नंबर्स या फिर जो भी क्वालिफाई होगा इसमें इंटरव्यू में उनको कॉल करके बुला लिया जाएगा। The college reserve the right of change the number and nature of post. के बोल रहा है कॉलेज जो है पूरा राइट रखता है आपके नंबर ऑफ vacancy में चेंज करने के लिए और नंबर ऑफ पोस्ट में चेंज करने के लिए, ठीक है। और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट जो है may approach the help desk to set up the college in case they require any assistant in filling up the application form. ठीक है, बोल रहा है पीडब्ल्यू डी कैंडिडेट जो है वो हेल्प डेस्क पे जाके किसी अन्य अपने असिस्टेंट से द्वारा फॉर्म जो है फिल करवा सकते हैं अगर वो नहीं आ सकते, ठीक है। तो दोस्तों ये जो उसका पूरा नोटिफिकेशन था, हमने पूरे नोटिफिकेशन की चर्चा की है। अगर आप जो है अप्लाई करते हैं, ठीक है, या फिर आप क्वालिफाइड हैं, ठीक है, आप इसके क्राइटेरिया में आते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जो वेबसाइट है हमने पहले बता चुके हैं W W dot S T Saint Stephens dot education, ठीक है, इस पर जाके आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, वो भी दस बारह दो हज़ार उन्नीस से पहले पहले। दोस्तों हम ऐसी vacancy जो है टीचिंग से रिलेटेड जो भी vacancy है हम उसको लेके आते रहेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही।